हेलो फ्रेंड्स, आज के इस वीडियो में हम लोग डीजल लोकोमोटिव में आने वाले ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के बारे में बात करते हैं। तो सबसे पहले जितने डीजल लोको हैं हमारे, उनके हार्स पावर के बारे में हम लोग देख लेते हैं। W D M three A इसका हार्स पावर होता है इकतीस सौ, thirty one hundred horse power. और W D M three C, W D M three D का तैंतीस सौ हार्स पावर होता है। डब्ल्यू डी जी फोर और डब्ल्यू डी पी फोर यानी सिंगल कैब वाले जो एच एच पी लोकोमोटिव हैं उनका चार हज़ार हार्स पावर है। और डबल कैब वाले यानी डब्ल्यू डी जी फोर डी और W D P four D इनका होता है पैंतालीस सौ हार्स पावर। और आजकल जो नए लोको हमारे चले हैं फोर जी और सिक्स जी, तो W D G four G का पैंतालीस सौ हार्स पावर होता है और W D G six G का छः हज़ार हार्स पावर होता है। अब लोको के लोड के बारे में अगर हम बात करें और एक्सल लोड के बारे में, चूँकि सभी लोको में हमारे छः एक्सल होते हैं तो जो भी एक्सल लोड होगा उसको सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो लोको का लोड आ जाएगा। W D M three A का एक्सल लोड होता है अट्ठारह पॉइंट अस्सी यानी टोटल वेट इसका एक सौ बारह दशमलव आठ। W D G three A का बीस पॉइंट पाँच टन, डब्ल्यू डी पी फोर का उन्नीस पॉइंट पाँच, W D P four D का बीस पॉइंट पाँच, डब्ल्यू डी जी फोर का इक्कीस टन और फोर डी का ट्वेंटी वन पॉइंट सेवन टन होता है। और इसमें सिक्स से मल्टीप्लाई करेंगे तो लोको का वेट आ जाएगा जो कि सामने टेबल में लिखा हुआ है। स्पीड की बात करें तो W D M three A का एक सौ बीस K M P H maximum speed होता है, डब्ल्यू डी जी थ्री ए का एक सौ पाँच और W D G four H H P loco का एक सौ बीस और जो पैसेंजर का है यानी डब्ल्यू डी पी फोर का एक सौ साठ K M P H maximum speed होता है। गियर रेशियो की बात करें हम तो W D M three A का अट्ठारह अनुपात पैंसठ, डब्ल्यू डी जी थ्री ए का अट्ठारह इस to seventy four, W D G four सत्रह नब्बे और डी पी फोर सत्रह सतहत्तर। गियर रेशियो ये होता है बुल गियर और पिनियन गियर में जो टीथ होते हैं उनकी अनुपात है ये। कंप्रेशन रेशियो देखें तो ALCO Loco का साढ़े बारह इस टू वन होता है जबकि एच एच पी लोको का सोलह इस टू वन होता है। हमारे जो ALCO Loco हैं वो फोर स्ट्रोक इंजन है जबकि एच एच पी लोको हमारा टर्बोचार्ज टू स्ट्रोक इंजन है। डब्ल्यू डी जी फोर का जो मॉडल है वो G T forty six M A C होता है और डी पी फोर का G T forty six P A C. P A C यानी पी फॉर पैसेंजर, अगर पी लग गया तो ये डब्ल्यू डी पी फोर का हो गया और एम ए सी लगा है यानी मिक्स का तो ये डब्ल्यू डी जी फोर का है। इंजन मॉडल होता है सात सौ दस G three B. Fuel oil system अगर ALCO Loco और एच एच पी लोको में हम कंपेयर करें ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन के हिसाब से तो ALCO Loco में जो फ्यूल ऑयल का रिलीफ वाल्व होता है वो अठहत्तर पी एस I पर सेट है और रेगुलेटिंग वाल्व पचास से पचपन पी एस I पर सेट है। और जो हमको फ्यूल ऑयल प्रेशर गेज में प्रेशर शो करता है वो रेगुलेटिंग वाल्व वाला ही प्रेशर शो करता है। एच एच पी में फ्यूल ऑयल का रिलीफ वाल्व 60 पी एस I पर सेट है और रेगुलेटिंग वाल्व 15 पी एस I पर सेट है। और प्राइमरी फिल्टर का जो बाईपास वाल्व है, जब प्राइमरी फिल्टर हमारा चोक हो जाता है तो ये बाईपास वाल्व 30 पी एस I पर सेट है, यानी इससे ज़्यादा अगर इनलेट और आउटलेट पर प्रेशर डिफरेंस होगा तो हमारा बिना छने हुए एच एच डी सिस्टम में चला जाएगा। ल्यूब ऑयल सिस्टम की बात करें तो एल्को में ल्यूब ऑयल पंप एक है और इसमें ल्यूब ऑयल की कैपेसिटी 1270 लीटर है, आर आर छः सौ छः तेल इसमें पड़ता है। और रिलीफ वाल्व की सेटिंग 135 से 140 पी एस I होती है, जबकि रेगुलेटिंग वाल्व 105 से 110 पी एस I होती है। एच एच पी लोको की बात करें तो इसमें चार ल्यूब ऑयल पंप हैं। आगे इसके बारे में बात करेंगे कौन-कौन से चार ल्यूब ऑयल पंप हैं और वो कहाँ लगे हुए हैं। तो चार ल्यूब ऑयल पंप हैं, कैपेसिटी इसकी चौदह सौ सत्तावन लीटर की है। रिलीफ वाल्व इसमें 125 पी एस I पर सेट होता है। ये ल्यूब ऑयल के जो, अ, वाल्व की सेटिंग है ये बहुत ही इंपॉर्टेंट है, इसको आप लोग ध्यान से देखिए। Lube oil filter bypass valve ये 40 पी एस I पर सेट है। और टर्बो को लुब्रिकेट करने वाला जो पंप है यानी टर्बो ल्यूब ऑयल पंप, उसका जो रिलीफ वाल्व है वो 32 पी एस I पर सेट है। और टर्बो का जो फिल्टर है जिसको बोलते हैं सोक बैक फिल्टर, उसका बाईपास वाल्व 70 पी एस I पर सेट है। ये तीनों काफ़ी इंपॉर्टेंट है। वाटर कूलिंग सिस्टम में एल्को में एक पंप लगा हुआ है, कैपेसिटी 1210 लीटर है और दो टैंक है, 155 155 लीटर के दो टैंक है। एच एच पी लोको में दो वाटर पंप हैं। इंजन एसेसरीज रूम में 1045 लीटर की कैपेसिटी है और एक ही टैंक है जो कि 371 लीटर का होता है। कंप्रेसर ऑयल अगर बात करें तो ALCO Loco में 18 लीटर आता है के सी थ्री डब्ल्यू में, जिसमें एस पी एक सौ पचास तेल पड़ता है। एच एच पी में 9.98 लीटर तेल आता है और एस पी हंड्रेड तेल इसमें पड़ता है। डब्ल्यू डी जी फोर और डी पी फोर में डिफरेंस में जो ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं उनकी बात कर लेते हैं। बोगी की बात करें तो D G four cocoa type की है एच टी एस सी और डी पी फोर में बोबो एच टी एस सी है। मैक्सिमम ट्रैक्टिव एफर्ट अक्सर ये क्वेश्चन पूछता है, तो डब्ल्यू डी जी फोर का 540 किलो न्यूटन या चौवन टन होता है और डी पी फोर का 270 होता है। Continuous tractive effort D G four में 400 किलो न्यूटन और पी फोर में 200 किलो न्यूटन होता है। ब्रेकिंग एफर्ट की बात करें तो डी जी फोर में 270 किलो न्यूटन और डी पी फोर में 160 kilo newton. Continuous minimum speed D G four साढ़े बाईस किलोमीटर पर आवर और डी पी फोर में forty four point seven K M P H होता है। मैक्सिमम एडहेशन जो है वो डी जी फोर का फोर्टी थ्री परसेंट है और डी पी फोर का थर्टी फाइव परसेंट है। ट्रैक्शन अल्टरनेटर रेक्टिफायर का आउटपुट जो कि डी पी फोर में छब्बीस सौ वोल्ट डी सी है, लेकिन यही डी जी फोर में तीन हज़ार वोल्ट डी सी रहता है। आर पी एम की बात करें तो ALCO Loco में जो आइडल आर पी एम है वो फोर हंड्रेड है और आठ नाच पे दस सौ पचास आर पी एम है। एम सी बी जी अगर गवर्नर है तो उसमें लो आइडल आर पी एम की भी सुविधा है, तो उसमें साढ़े तीन सौ R P M low idle का होता है। एच एच पी में स्टार्टिंग R P M one fifty R P M होता है, लो आइडल आर पी एम दो सौ आर पी एम है, आइडल आर पी एम इसका दो सौ उनहत्तर है और आठ नाच का नौ सौ चार। और ओ एस टी ए की जो सेटिंग है इसमें है नौ सौ साठ से दस सौ पैंतालीस आर पी एम। इसमें एक ही हैंडल है, ये इंजन एसेसरीज रूम में लगा हुआ है ओ एस टी ए। ग्यारह बजे उसकी नॉर्मल पोजीशन यानी रीसेट पोजीशन है और तेरह बजे ट्रिप वाली पोजीशन है। यानी ALCO Loco में ओ एस टी ए बारह सौ प्लस माइनस बीस पे है और एच एच पी में नौ सौ साठ से दस सौ पैंतालीस। ल्यूब ऑयल का जो प्रेशर है, जो लो ल्यूब होकर इंजन को बंद कराता है, उसकी जो सेटिंग है ALCO Loco में आइडल पे 1.4 के जी पर सी एम स्क्वायर होता है और आठ नाच पे 4.3 के जी पर सी एम स्क्वायर, यानी इससे नीचे हुआ तो ALCO Loco बंद होगा। जबकि यही ल्यूब ऑयल का प्रेशर एच एच पी लोको के लिए आइडल पे 0.9 के जी पर सी एम स्क्वायर और आठ नाच पे 1.75 के जी पर सी एम स्क्वायर होता है। I R A B brake system में ए नाइन की टोटल पाँच पोजीशन होती है, release, minimum application, full service, over reduction और इमरजेंसी। इसमें एक तो रिलीज हो गई, अगर ब्रेकिंग पोजीशन पूछे तो चार होती हैं। इसमें प्रेशर कितना ड्रॉप होता है तो रिलीज में बिल्कुल प्रेशर नहीं ड्रॉप होता, यानी जीरो के जी ड्रॉप होता है। मिनिमम में पॉइंट फाइव से पॉइंट सात के जी पर C M square pressure drop होता है। फुल सर्विस में वन पॉइंट फाइव से one point seven K G पर C M square pressure drop होता है। ओवर रिडक्शन में two point five K G पर C M square pressure drop होता है और इमरजेंसी में पूरे फाइव के जी प्रेशर ड्रॉप हो जाता है। एस ए नाइन की बात अगर हम करें I R A B system में तो रिलीज पे कोई भी प्रेशर ब्रेक सिलेंडर में शो नहीं करेगा और जब हम ब्रेक को फुल एप्लीकेशन में कर देंगे एस ए नाइन को तो साढ़े तीन के जी पर C M square pressure gauge में हमको शो करेगा। सी सी बी ब्रेक सिस्टम की बात करें तो ए नाइन की इसमें पांच पोजीशन है, जिसमें जो ब्रेकिंग पोजीशन है वो मेरी केवल तीन है। एक इसकी रन के बाद रिलीज पोजीशन होती है जिसपे बीपी को हम जल्दी से चार्ज कर सकते हैं, यानी जब बीपी प्रेशर हमको जल्दी से बनाना है तो ए नाइन हैंडल को हम रिलीज पोजीशन पर पकड़ के रखेंगे। ये जो रिलीज पोजीशन है इस पे फास्ट चार्जिंग और ओवर चार्जिंग दोनों होती है, यानी बीपी जल्दी से बनेगा और साढ़े पाँच के जी पर सी एम स्क्वायर तक बीपी हमारा चला जाएगा। पहले ये five point seven K G पर सी एम स्क्वायर था, लेकिन आर डी एस ओ ने इसको फाइव पॉइंट फाइव कर रखा है।
तो रिलीज पे 5.5 केजी पर सीएम स्क्वायर रहेगा, रन पे 5 केजी पर सीएम स्क्वायर रहेगा, और जब हम मिनिमम ब्रेकिंग करेंगे तो ड्रॉपिंग वही 0.5 से 0.7 होगा, यानी हमको गेज में 4.3 से 4.5 KG per CM square pressure show करेगा। फुल सर्विस यानी एफएस पे 1.5 से 1.7 KG per CM square pressure drop होगा, यानी गेज में हमको 3.3 से 3.5 KG per CM square pressure show करेगा। इमरजेंसी पोजीशन पे हमको गेज में 0 KG per CM square pressure show करेगा, यानी पूरा प्रेशर हमारा ड्रॉप हो जाएगा। एस ए नाइन की सीसीबी ब्रेक सिस्टम में तीन पोजीशन होती है, रिलीज जिसपे गेज में हमारे जीरो प्रेशर शो करता है तथा फुल एप्लीकेशन में पाँच KG per CM square pressure show करता है। बेलाफ की जो पोजीशन है ये कोएक्शन को हटाने के लिए, यानी अगर हम बेलाफ को हम दबा देंगे तो जो लोको में हमारे कोएक्शन से ब्रेक लगा है वो समाप्त हो जाएगा। तो ऐसे ही और ऑब्जेक्टिव वीडियो देखने के लिए हमारे चैनल को सब्सक्राइब करें और बेल आइकन प्लीज़ प्रेस कर दीजिए। नेक्स्ट पार्ट में और भी डीजल के ऑब्जेक्टिव क्वेश्चन पे हम लोग बात करेंगे। Thank you.